Hello everyone, welcome to SRIRAM's IAS YouTube channel. This is your mentor Arzoo Kakkar, where every day we used to have this session of daily news analysis. तो आज जो important articles news में हैं हम उन्हें कवर करेंगे। ये सेशन जो है वो Prelims और मेंस दोनों की अप्रोच से चलता है, जहां पर हम Prelims प्लस मेंस, कोई भी एक आर्टिकल ऐसा नहीं होता या कोई भी कुछ भी पढ़ो वो अप्रोच ऐसी होती ही नहीं कि आप पहले Prelims की तैयारी कर रहे हो फिर मेंस की तैयारी कर रहे हो। तो एक इंटीग्रेटेड अप्रोच होती है। तो अब रिजल्ट आ चुका है and you have seen many of the toppers जो हैं they were associated with SRIRAM's IAS। जो बिगिनर्स हैं उनके लिए बात है कि अब वापस से लग जाना है, डट जाना है और अपनी तैयारी को स्ट्रीमलाइन करना है, 2024 को कैटर करना है, राइट। तो यहाँ पर अगर आप में से कोई भी इस अप्रोच के साथ चल रहा है कि Prelims पहले पढ़ लेते हैं मेंस बाद में करेंगे या मेंस पहले Prelims बाद में, ऐसे पहले और बाद का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। दोनों की तैयारी को साथ में रखो। एक आर्टिकल Prelims का अप्रोच भी लेता है और मेंस का भी लेता है, तो आपको दोनों तरीके से इस सेशन को कैटर करना चाहिए, ठीक है। तो आज के इस सेशन में, अ, जो हम चीज़ें कवर करने वाले हैं वो कुछ आर्टिकल्स और इन आर्टिकल्स के साथ साथ एक एडिटोरियल है हिंदू में, काफ़ी अच्छा एडिटोरियल है, इंपॉर्टेंट है, कॉपीराइट्स के ऊपर है, यूएस के मतलब लगा लो वहाँ का जो सुप्रीम कोर्ट है तो उनकी क्या जजमेंट रही है विद रिस्पेक्ट टू कॉपीराइट, हमारे लिए थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि आप इसका रेफरेंस अपने मेन्स के आंसर राइटिंग में दे सकते हो, राइट। तो I think without taking any time मैं सिंपली सेशन को शुरू करती हूँ और उसके बाद कुछ भी अगर इश्यूज आते हैं, कोई डाउट्स होते हैं, अ, जो भी इन डेप्थ हमें चीज़ों को लेकर जाना है तो वो जैसे जैसे हम प्रोसीड करेंगे आपको पता चलता जाएगा। अब पहले तो एक न्यूज़ में workshop है जिसका रिसेंटली that was there, जिसका एम क्या है of unifying 60 school examination boards. वो हम बात करते हैं ना, अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग एग्जाम बोर्ड होते हैं, आप कहाँ से पास आउट हो, आप कहाँ से, ऐसे बात करते हैं ना। तो यहाँ पर उन्हीं 60 स्कूल examination boards को यूनिफाई करने की बात करी जा रही है। पर्पस क्या है, पूरी बात क्या है, पूरा अच्छे से कवर करेंगे। जीएस पेपर 2 से आप इसको लिंक कर सकते हो। Tal Chhapar Sanctuary राजस्थान के अंदर है और इसको exclusive economic zone, uh, sorry, uh, basically it is it, uh, under जिसको डेजिग्नेट किया जा रहा है that is eco sensitive zone, exclusive economic zone याद आ गया। सो इको सेंसिटिव जोन इसको डेजिग्नेट किया जा रहा है। तो यहाँ पर ये क्या बात है इसको पूरी तरीके से जानेंगे। अगर आपको याद हो तो हम इको सेंसिटिव जोन के रिगार्डिंग जो सुप्रीम कोर्ट ने पहले कुछ टाइम पहले बात करी थी तो हम उसको भी कैटर कर चुके हैं ऑलरेडी, तो उसको भी यहाँ पर रेफरेंस देंगे ताकि आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाए कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने पुराने वाले ऑर्डर को मॉडिफाई करते हुए अभी क्या रिसेंटली कहा था, वो थोड़ा रिवाइज भी कर पाओगे। फिर अभी जो सबमिट हुई थी एक, अगर आपको याद हो तो हमने इसका पूरा एडिटोरियल जो है वो कवर किया था, आ, जिस सबमिट का नाम क्या था, that was FIPIC summit, forum for India Pacific Island cooperation summit. कहाँ हुई थी? Papua New Guinea के अंदर। तो पीएनजी इसको रेफर करेंगे और आज हमारे लिए Prelims के पॉइंट ऑफ व्यू से पीएनजी के बारे में जानना इंपॉर्टेंट है। Everything about it in map.
बिना मैप के नहीं, तो मैप देखा तो मतलब कवर किया, तो जीएस पेपर वन से आप इसको रेफर कर सकते हो। फिर there is directive to halt all the mining activities in Son riverbed. तो ये जो सोन नदी है इसकी बात हो रही है, यहाँ पर जो माइनिंग एक्टिविटीज़ हैं उसको हॉल्ट करने के लिए डायरेक्टिव दिया गया है। इलीगल माइनिंग हो रही थी, सो क्या है इलीगल माइनिंग, क्या इसका इफेक्ट पड़ता है वो भी जानेंगे। ये रिवर कहाँ से ओरिजिनेट करती है, इसकी ट्रिब्यूटरीज क्या हैं, मैप में देखना बहुत इंपॉर्टेंट, रिवर्स को भी बिल्कुल you have to see the rivers in map, right. तो will talk about it this river also. GS paper three से भी आप इसको लिंक कर सकते हो, पेपर टू से भी कर सकते हो, ज्योग्राफी के पेपर वन से भी कर सकते हो। Smart cities mission GS paper two से लिंक होता है, क्या है ये मिशन, कैसे इसकी फंडिंग होती है, क्या है, कैसे इंप्लीमेंट होता है, कौन सी मिनिस्ट्री एसोसिएटेड है, क्यों न्यूज़ में है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, हर एक चीज़ देखेंगे। And last but not the least, on copyright infringement and AI, ये एक एडिटोरियल आया है, तो क्या इस एडिटोरियल के अंदर है उसको जानने के लिए मैं पहले आपको बेसिक से मतलब कॉपीराइट क्या होता है और ये सब कुछ जो है वो बताऊंगी ताकि आपको ये आर्टिकल क्लियर हो जाए, ठीक है। आपको क्या करना होता है, सेशन अच्छा लगता है तो अपनी अटेंडेंस मार्क कर सकते हो by liking this session. You can share it with other friends and don't forget to subscribe to the channel as well, ठीक है। कंटिन्यू करें। Okay, so there you go with the first article. जो एजुकेशन मिनिस्ट्री है, they organized a workshop recently. Workshop किस लिए थी? With the aim of unifying 60 school examination boards operating in different states and UTs under one umbrella. तो यहाँ पर क्या बात करी जा रही है, देखो अलग-अलग एजुकेशन बोर्ड्स होते हैं, अलग-अलग, अ, स्टेट्स और यूटीज़ के हम बोलते हैं ना, आप कौन से एजुकेशन बोर्ड से हो, आपने ट्वेल्थ कहाँ से पास आउट करी थी, इफ यू रिमेंबर, सो वैसे ही कुछ होता है। लेकिन आ, देखो ये जो बोर्ड्स हैं, they are responsible for conducting the exams, they are responsible for setting out the rules, regulations, guidelines for the students अपने अलग-अलग स्टेट्स और यूटीज़ के अंदर। सो यहाँ पर देखो समटाइम्स इट हैपन्स कि these boards are, as they are having different rules for the exam, so it might be unfair for the students, it might be confusing also. So we want to give a equal chance when it comes to exams. बिल्कुल सही बात है। तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन क्या है, बॉस है of all the schools in our country, imagine like that. So they organized a special workshop जिसका एम है to bring all these 60 examination boards together, make them work as one big group. इससे होगा क्या? इससे बेसिकली एजुकेशन मिनिस्ट्री चाहती है to make sure that all the students across the country they have a fair chance and equal chance when it comes to exam. मतलब you can say they want to unify.
जिसका मतलब साथ में लेके आना चाहते हैं इन सभी डिफरेंट बोर्ड्स को अंडर वन अम्ब्रेला। तो जब ये बोर्ड्स यूनिफाई होंगे, it means all the students, matter नहीं करता फिर वो कौन सी स्टेट से हैं, कौन सी यूटी से हैं, they are, they are from, they will have same rules to follow for the same exams to take. तो ये जो है एजेंडा है। तो workshop इस डायरेक्शन में एक इंपॉर्टेंट स्टेप है to achieve this goal, and as a part of this plan to bring this different school examination boards together, special organisation has been set up <coughs> जिसका नाम है परख, राइट। तो अब जब लाइंस में रीड करूंगी आपके लिए तो आसान हो जाएंगी। द workshop will study, जैसे मैंने आपको बताया, school assessments, examination practices, equivalence of boards across the country. और मेन प्लान, मेन कंपोनेंट जो है इस प्लान का वो क्या है? परख, National Assessment Centre. So it has been set up as an organisation under the National Council of Education Research and Training. परख के बारे में थोड़ा सा बता देती हूँ, तब आपके लिए ये लाइंस पढ़ना और आसान हो जाएगा। परख, द रोल क्या है परख का? परख stands for National Assessment Centre also, right. ये मतलब सोच लो एक टीम, एक ग्रुप है जो कि रिस्पॉन्सिबल होगा फॉर असेसिंग, इवैल्यूएटिंग, जजिंग कि बच्चे की प्रोग्रेस क्या हो रही है, उसकी लर्निंग क्या है। मतलब यहाँ पर जो assessment Parakh, that will be conducted by Parakh ना, it will help teachers also, schools also to understand कि how well they are doing in terms of teaching. बच्चा रोट लर्निंग तो नहीं कर रहा है, क्योंकि हम चाहते हैं कि फ्रॉम अब रोट लर्निंग नहीं हो, आपके कॉन्सेप्ट जो हैं आप, आप उस, ताकि आप अपने कॉन्सेप्ट्स को रियल लाइफ एप्लीकेशंस में यूज़ कर पा रहे हो नहीं, वो फ्रॉम स्टार्टिंग हो। So Parakh is a system, a way of evaluating how well students are learning in the schools. So ये एम है परख का। परख एक सोच लो एक फ्रेमवर्क है जो कि प्रपोज किया गया बाय नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, जिसका पर्पस क्या है, सिर्फ सुनना है आपको, मतलब नोट्स मेकिंग कुछ मत करो, सिर्फ अभी सुनो। तो परख का पर्पस है to bring balance, fairness to the way students are assessed and evaluated in the schools. So इसका एम है to move away from just memorising the facts और डीप अंडरस्टैंडिंग हो कॉन्सेप्ट्स की, ये परख कहता है। सो परख बेसिकली अब देखो बेंचमार्क असेसमेंट फ्रेमवर्क है, मैंने आपको बताया। It will function as a standard setting body for the student assessment, ये भी बताया। The mandate of Parakh is to work on bringing the school boards across the states and UTs to a common platform, right? तो यहाँ पर Parakh will act as a common platform to develop holistic approach की इंश्योर करना एक फेयर असेसमेंट सिस्टम हो जहाँ पर इक्विटी हो, एक लेवल पे सभी बच्चे हैं। तो Parakh uh, aims to establish a unified framework. Uh, it includes aligning curriculum standards, grading system and recognition of certificates. तो ये सब कुछ जो है परख के अंदर आता है, ठीक है। अगला जो आर्टिकल है that is regarding your river और सॉरी सेंचुरी, जिसको बेसिकली डेजिग्नेट किया जाएगा, प्रपोजल है, proposes to designate Tal Chhapar sanctuary as eco sensitive zone. तो जो environment forest and climate change की मिनिस्ट्री है उन्होंने प्रपोज किया है टू डेजिग्नेट दिस सेंचुरी। आप देख सकते हो कहाँ पे है, थोड़ा राजस्थान घूम के आते हैं, ये है Tal Chhapar Sanctuary. इसको इको सेंसिटिव जोन को डिक्लेयर करने की बात करी गई, डेजिग्नेट करने की बात करी गई है। बाकी सेंचुरीज भी देखो पहले, national park, Sariska national park, Keoladeo national park, Ranthambore national park, तो इससे क्या हो गया, नॉर्थ साउथ अरेंजमेंट भी पता चल गया। और ना थोड़ा ये भी, जैसे इधर डेजर्ट नेशनल पार्क, तो थोड़ा ये भी अंदाज़ा लगा लिया करो कि सेम लैटिट्यूड सेम लॉन्गिट्यूड अगल बगल थोड़ा सा कौन कौन सी हैं, बिना मैप के नहीं आएगा। आज का होमवर्क राजस्थान घूमना है और ये जो प्रोटेक्टेड एरियाज़ हैं खुद से मार्क करना है, ठीक है। तो ये जो Tal Chhapar Sanctuary है 1962 के अंदर it was declared as a reserved area. 1966 में सेंचुरी का स्टेटस मिल गया था एंड इसका जो it is situated on the border of Great Indian Thar Desert, Rajasthan Churu district के अंदर ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। मतलब फ्लैट टेरिटरी है, थिन लो लाइंग रीजन है। Its sanctuary is home to over 4500 black bucks, chinkara and more than 250 species of birds, ठीक है। ये हो गया फना की बात। अब it is a distinctive shelter of most graceful antelope जो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, दैट इज ब्लैक बक। और ये एक हॉल्टिंग प्लेस भी है माइग्रेटरी बर्ड्स के लिए जो आते हैं सेंट्रल एशिया और यूरोप से। बाकी इसकी जो करेक्टरिस्टिक्स हैं सवाना से मिलती हैं। फ्लोरा की बात करूँ तो ओपन और वाइड ग्रासलैंड्स हैं। तो ये कुछ स्पीशीज़ की बात हो गई। इको सेंसिटिव जोन क्या होते हैं? Eco sensitive zone basically to conserve the biodiversity, to manage the biodiversity across the protected area, we have eco sensitive zone. मतलब एकदम से अगर आप बोलो ये प्रोटेक्टेड एरिया और एकदम से बाहर आओ तो वहाँ सारी एक्टिविटी शुरू हो जाए, ऐसा नहीं होता है। एक बफर जोन की तरह आप बोल सकते हो, it is created as a buffer zone, right, under environment protection act. तो eco sensitive zone could go up to 10 kilometres around a protected area also. मतलब ये प्रोटेक्टेड एरिया है, इसके थोड़ा सा बफर क्रिएट कर दिया, बफर जोन जहाँ पर थोड़ी एक्टिविटीज अलाउड करी, कुछ एक्सेप्शंस हो गई, राइट, तो मेन एरिया से, राइट। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने पिछले साल अपने मॉडिफाई किया था ऑर्डर को, mandated minimum one kilometre eco sensitive zone. मतलब नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज जो हैं उसके अराउंड मिनिमम वन किलोमीटर का इको सेंसिटिव जोन बन होना चाहिए। अभी अप्रैल की ही बात है, जब अगर आपको याद हो तो Supreme Court modifies its order on the eco sensitive zone जो लास्ट ईयर उन्होंने दिए थे रिगार्ड, ये जो मैंने बात करी। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का मॉडिफाइड ऑर्डर के अंदर ये कहना है कि इको सेंसिटिव जोन का पर्पस जो है that is not to hamper to day to day activities but to protect the environment, environment protect करना है। तो कहीं पर अगर मैं एक लगा दूं कि ठीक है एक किलोमीटर तक होना ही चाहिए, मिनिमम वन किलोमीटर तो होना ही चाहिए इको सेंसिटिव जोन किसी भी नेशनल पार्क के अराउंड, तो किसी भी नेशनल पार्क, कहने का मतलब ये हो गया कि आप डिफाइन कैसे करोगे, क्योंकि कहीं पर किसी नेशनल पार्क का किसी तरीके का टेरेन है, क्या पर क्या पता वहाँ ज़्यादा इको सेंसिटिव जोन चाहिए इतने किलोमीटर तक, कहीं पर जिस तरीके का टेरेन है उस हिसाब से क्या पता इतना इको सेंसिटिव जोन चाहिए हो। कहने का मतलब यही हो गया कि जो एजेंडा है, जो पर्पस है, वो मैं सिग्निफाई कर दूँ कि इतने किलोमीटर तक मिनिमम इतना चाहिए ये, तो वो हो नहीं सकता है। लेकिन हाँ, माइनिंग जैसी चीज़ें हो गई within the national park, wildlife sanctuary या एक किलोमीटर के आसपास, they shall not be permissible, बिल्कुल सही बात है, right. So that was the case here, right. So जो प्रोहिबिटेड एक्टिविटीज़ हैं within the eco sensitive zone वो क्या है? माइनिंग नहीं होनी चाहिए, कोई hydro power, hydro electric project नहीं, कोई इंडस्ट्रीज नहीं जो पोल्यूशन कॉज करे, कमर्शियल यूज़ नहीं वुड का। एक्टिविटीज़ जो परमिटेड होती है इको सेंसिटिव जोन में वो क्या होती है? Rain water harvesting, organic farming कर लो, हॉर्टिकल्चर प्रैक्टिसेस ले लो, रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज का यूज़ हो गया, adoption of green technology. So these are the basically, uh, activities that are permit, uh, permitted in the eco sensitive zone. ठीक है, अगला जो आर्टिकल है वो है regarding the Papua New Guinea, जिसकी हम बात करेंगे। पीएनजी हम मैप में देखेंगे, ये आप देख सकते हो, पैसिफिक ओशन के अंदर ये पड़ता है Papua New Guinea, और ये इधर इंडोनेशिया पड़ता है, इधर है ऑस्ट्रेलिया। तो यहाँ पर prime minister concluded his visit to PNG where he co hosted, एक तरफ हमारे पीएम थे और एक तरफ, आ, गिनी के ही पीएम थे। सो ये फॉरम जो थी ये थर्ड समिट थी, पहली समिट हुई थी 2014 के अंदर फिजी में, right. So it was the, इसकी फुल फॉर्म क्या है फॉरम का? FIPIC summit, forum for India Pacific Island cooperation, जिसकी मैं एडिटोरियल में इनकम्प्लीट एनालिसिस, मतलब कंप्लीट एनालिसिस कर चुकी हूँ, इन डिटेल बोलना था वैसे। तो 2014 में ये समिट फर्स्ट टाइम हुई, अभी ये थर्ड समिट हो रही है, जिसके अंदर 14 मेंबर नेशंस हैं, आइलैंड कंट्रीज आप बोल सकते हो, 14 के 14 ध्यान में रख लेना। और यहाँ पर, अ, अभी ये जो समिट कंक्लूड हुई है तो इंडिया ने जो अनाउंसमेंट्स करी हैं, थोड़ा सा आपको उसके बारे में भी पता होना चाहिए। जैसे कि हमारे जो प्रधानमंत्री जी हैं उन्होंने कुछ इनिशिएटिव्स अनाउंस किए हैं, जैसे establishment of a super speciality cardiology hospital Fiji के अंदर हो गया, Indian government will bear the full cost of this project, green field project है। Sea ambulance will be provided to all the 14 Pacific Island nations. PM ने ये भी प्लेज किया to provide desalination units for the people of every Pacific Island country. देखो यहाँ पर इंडिया का ये होना बहुत ज़्यादा, मतलब ये फॉरम की सिग्निफिकेंस है कि आ, आप अपनी टाइज़ को स्ट्रेंथन कर रहे हो पहले तो इन नेशंस के साथ, और ये नेशन बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले करते हैं पैसिफिक ओशन में ये लाई करते हैं सारे आइलैंड नेशंस। और यहाँ पर इंडिया इज़ अ वॉइस, बड़े बड़े फॉरम्स में, बिग फॉरम्स में India is a voice to these nations. Climate change ही देख लो आप फॉर एग्जाम्पल, सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट यहाँ से ही पड़ेगा क्योंकि सी लेवल राइज होगा या आइलैंड नेशंस हैं, दे माइट गेट सबमर्ज। तो यहाँ पर ये summit provided opportunity for collaboration and dialogue between India and Pacific island nations. तो ये सब बातें थोड़ा आपके मेंस के पर्सपेक्टिव से हैं। Prelims के पर्सपेक्टिव से जैसे कि आपके पास अगर आपको याद हो तो मैंने आपको कहा था कि आपको पता होना चाहिए माइक्रोनेशिया, मिलिनेशिया, पॉलिनेशिया के अंदर कौन-कौन से आइलैंड्स आते हैं। तो ये Papua New Guinea किसके अंदर पड़ता है? मिलेनेशिया के अंदर। ये होमवर्क देना था बट चलो बता दिया है। It is an island country, map में आपको दिखा दिया, साउथ वेस्टर्न पैसिफिक के अंदर है। It includes the eastern half of the New Guinea and many small offshore islands. Indonesia to the west, Australia to the south, Solomon Island to the south east. Port Moresby capital है, मेनली माउंटेनियस टेरेन है। और यहाँ पर अगर आप देखो तो, uh, people are generally refer to as Melanesians. कहाँ पड़ता है? मिलेनेशिया के अंदर, राइट। इंग्लिश यहाँ की मेन लैंग्वेज है जो वो की होती है of the government and commerce. Everyday context में जो लैंग्वेज बोली जाती है that is ऑक्सपिसन, मतलब आप इसको जैसे मर्जी प्रोनाउंस करें। लिंग्विस्टिकली बात करूँ तो it is most diverse country. यहाँ पर 800 से ज़्यादा लैंग्वेजेस हैं, मेनली लोग, लाइक क्रिश्चियन रिलीजन है यहाँ लोगों का। और 1973 के अंदर, uh, it became a self governing and 1975 में इंडिपेंडेंस मिला। और यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है कंट्री के अंदर एंड मेंबर ऑफ कॉमनवेल्थ है कंट्री। तो हेड ऑफ द स्टेट, जैसे the British monarch represented by governor general is the head of state, और प्राइम मिनिस्टर जो है वो है हेड ऑफ गवर्नमेंट। ठीक है, क्लियर हो गया। तो moving on to the next article, that is your, आज आपके लिए पहले तो होमवर्क है, आप एनजीटी के बारे में पढ़ोगे। मैंने बहुत बार एनजीटी कवर किया है, अगर आप ये सेशन स्टार्टिंग से देख रहे हो तो। तो अभी एनजीटी ने एक डायरेक्टिव इशू किया है to halt all the mining activities in the Son river bed. Son नदी में जो भी माइनिंग एक्टिविटीज़ हो रही हैं, एनजीटी ने इशू किया है डायरेक्टिव कि वो सब बंद हो, क्योंकि, अ, डायरेक्टिव एड्रेस क्या कर रहा है, इलीगल माइनिंग हो रही है, imposing environment composition on the mining companies. तो पहले तो हम ना थोड़ा सोन नदी के वो देख लेते हैं कहाँ पर है। ये है नदी, ठीक है, अमरकंटक प्लेटू से ये ओरिजिनेट होती है और ये पटना में, बिहार में ये गंगा को मर्ज कर जाती है। तो पेरेनियल रिवर है, सेकेंड लार्जेस्ट सदर्न ट्रिब्यूटरी है गंगा की यमुना रिवर के बाद, राइट बैंक। अमरकंटक हिल से ओरिजिनेट करती है छत्तीसगढ़ डिस्ट्रिक्ट से और गंगा को जाके मिल जाती है पटना के पास। बहुत से वाटरफॉल्स भी बनाती है और चार स्टेट से बहती है, छत्तीसगढ़, एमपी, यूपी और बिहार।
ट्रिब्यूटरीज की बात करूँ जैसे घग्गर, जोहिला, छोटी महानदी, बानस, गोपर, रिहंद, कन्हर, कोयल रिवर, ये सारी इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं। ये देखो यहाँ से ओरिजिनेट कर रही है, मैप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये नदियाँ देखना। ये गंगा रिवर बह रही है और ये है बगल से आ रही है यमुना रिवर, ठीक है। तो प्रोमिनेंट डैम्स और हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जैसे बानसागर, रिहंद, इंद्रापुरी, कोयलवार ब्रिज, ये सारे इंपॉर्टेंट डैम्स और हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स हैं यहाँ पे। रही बात जो क्यों न्यूज़ में है वो आपको पता चल ही गया होगा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, इलीगल माइनिंग। सो एनजीटी मतलब सबको पता है एक स्पेशल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि काम करती है to protect the environment and make sure that the rules जो एनवायरनमेंट से रिलेटेड है वो फॉलो हो रहे हैं। तो यहाँ माइनिंग जो कंपनीज हैं कुछ इलीगल माइनिंग कर रही हैं। माइनिंग क्या होता है? माइनिंग मतलब when you are digging up the ground to extract the valuable minerals जैसे कोल, आयरन, अदर रिसोर्सेज। तो समटाइम्स माइनिंग इलीगल होती है, मतलब वह माइनिंग विदाउट परमिशन हो रही है, they are not following the rules, environment hazardous हो रहा है। सो ये एनजीटी हैज़ आस्क्ड कि who were mining in that area कि अपनी एक्टिविटीज़ को बंद करो, और यहाँ पर एक एनवायरमेंटल कॉम्पनसेशन भी इम्पोज किया है on the mining companies. Environmental compensation मतलब कंपनीज जो इलीगल माइनिंग एक्टिविटीज़ में रिस्पॉन्सिबल थी, they have to pay a fine, a penalty that they have caused to the environment उसके चलते। सो, देखो ये चीज़ें होने से ना ये एक स्टेप है towards maintaining a balance between, आप इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ तो करो लेकिन साथ साथ एनवायरनमेंट को नुकसान मत पहुंचाओ। So it will send a message that everyone should follow the rules and take care of the natural resources. ठीक है, क्लियर हो गया। अगला जो आर्टिकल है वो है Smart Cities Mission के ऊपर। तो recently government said that more than 90% of the funds allocated under the Smart Cities Mission have been utilized now. 90% fund जो थे वो यूटिलाइज हो चुके हैं। 73% of the projects have been completed. तो Smart Cities Mission क्या है, स्मार्ट सिटी की डेफिनेशन क्या है आपके लिए? देखो एज सच कोई स्मार्ट सिटीज़ की डेफिनेशन नहीं है। आप कोई भी सिटी अगर वहाँ पर सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो रहा है, क्लीन एनर्जी है और बेटर फैसिलिटीज़ हैं, so that is a smart city. Smart city की कोई एज सच पर्टिकुलर डेफिनेशन नहीं होती है। Smart Cities Mission जो है, अब इसके बारे में बात करूँ तो 2015 के अंदर इसको लॉन्च किया गया था to promote cities that provide core infrastructure, give a decent quality of life to the citizens, clean and sustainable environment through the application of smart solutions. तो 100 सिटीज हैं that have been selected to be developed as smart cities. Centrally sponsored scheme है ये। फंडिंग फाइनेंसिंग देखो तो मल्टीपल सोर्सेज से आती है, चाहे वो बाईस परसेंट सेंट्रल गवर्नमेंट दे रही है और कुछ फंडिंग स्टेट्स और अर्बन लोकल बॉडी से आ रही है, कुछ ही अलग अलग मिशंस हैं, इनकी कन्वर्जेंस से आ रही है twenty one percent of the funding. तो ये फाइनेंसिंग आ रही है इसकी। कौन इंप्लीमेंट कर रहा है इसको? जैसे कि मैंने बताया मिनिस्ट्री ऑफ अर्बन डेवलपमेंट है and it is being monitored by the committee that is headed by the secretary housing and urban affairs. Smart city advisory forum है जो कि एस्टैब्लिश हुआ at the city level to advise and enable collaboration among the various stakeholders, right. तो अगर आपको ध्यान हो, Smart Cities Mission जो है ना, यहाँ integrated command and control centres भी अनाउंस किए गए हैं। सो इन स्मार्ट सिटीज़ के अंदर दे विल हैव, क्या है ये I C C, I C C integrated command and control centre, जहाँ पर they will act as a nerve centre for operations. देखो सिटी के अंदर जो भी day in day out operations हो रही हैं, सो ये नर्व सेंटर की तरह काम करेंगे, जहाँ पर आप सोचो रियल टाइम मॉनिटरिंग होगी, वीडियो वॉल्स हैं फॉर रियल टाइम मॉनिटरिंग, मतलब centres are establish to enable smart living, smart environment हो, स्मार्ट गवर्नेंस हो, smart population, smart mobility, surveillance की जिसकी हम बात करते हैं, राइट। सो ये सब कुछ इंश्योर होगा यहाँ पर। तो ये ऐसे ही कोई भी सिटी जो है वो स्मार्ट सिटी बनती है। कोई यही तो बोल रही हूँ, स्मार्ट सिटी का कोई वो नहीं है, कोई वेल डिफाइंड डेफिनेशन नहीं है। It is through smart solutions आप स्मार्ट सिटी बना रहे हो, that's it, right. So this is the case here. अगला जो आर्टिकल है वो बात कर रहा है on copyright infringement and AI. सोचो कि मेरा एक बहुत ही क्रिएटिव माइंड है और मैंने कुछ बनाया, कुछ भी लाई, मैं कोई बुक लिख दी या कुछ भी क्रिएटिव करके कोई चीज़ बनाई, कुछ डेवलप कर दिया। डोंट यू थिंक कि मैंने अपना रिसोर्सेज लगाया, अपना दिमाग लगाया, मतलब I should get that exclusive rights मुझे मिलने चाहिए उसके रिगार्डिंग कि कल को मैं कुछ बना रही हूँ, सामने वाला कुछ भी कॉपी करके मार्केट में जाके बेच दे, मेहनत मेरी कर कोई और रहा है, राइट, फ़ायदा किसी और को मिल रहा है। तो जब आप कुछ इनोवेटिव करते हो, अपने क्रिएटिव माइंड से कुछ लेकर आ रहे हो, तो उसको बंदे को उसके एक्सक्लूसिव राइट मिलने चाहिए। यही है आईपीआर, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स। इस आर्टिकल को समझने के लिए पहले आपको ये चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। तो आईपीआर वो राइट्स हैं that are given to the person over the creation of their minds. So these rights are outlined in Article 27 of the Universal Declaration of Human Rights. I, IPR के टाइप जैसे आप लगा लो, ट्रेडमार्क हो गया, पेटेंट हो गया, कॉपीराइट हो गया, है ना, जैसे चिड़िया ट्विटर के लिए हो गई, और अन, ये SRIRAM's IAS का लोगो हो गया, ये क्या है, ये सब ट्रेडमार्क, और अनअकैडमी का लोगो हो जाता है, या फिर जो कुछ भी लगा लो आप चाहे, ये ये सब कॉपीराइट लगा लो। तो कॉपीराइट क्या है? कॉपीराइट आपने कुछ किया है तो लीगल राइट है जो आपके ओरिजिनल वर्क को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, चाहे वो आर्ट हो, म्यूजिक हो, लिटरेचर हो, फिल्म्स हो, कंप्यूटर प्रोग्राम्स हो, ये सब कुछ। अब अलग-अलग कंट्रीज में इनके रिगार्डिंग कुछ एक्सेप्शंस भी होते हैं। मतलब जब आप कोई प्रोडक्ट लेकर आ रहे हो तो वो आपका पर्पस क्या सॉल्व कर रहा है। ओवरऑल आप चाहते हो मार्केट में जब उतरे तो आप एक पर्पस के साथ उतर रहे हो, तो कॉपीराइट कब लगना चाहिए, तो वहाँ पर कुछ एक्सेप्शंस भी हैं कि यहाँ क्या इस केस में कॉपीराइट लगना चाहिए या नहीं लगना चाहिए। तो यूएस के अंदर ये कुछ एक्सेप्शंस हैं बेस्ड ऑन कि क्या केस है, उस हिसाब से, अ, वो देखा जाता है, राइट। फोर फैक्टर्स देखे जाते हैं कि यहाँ कॉपीराइट लगना चाहिए या नहीं, बेस्ड ऑन वो केस क्या है। अब जैसे वहाँ, अब इसीलिए यहाँ पर एक यूएस के अंदर केस उठा तो जहाँ पर जजमेंट आई है। यूरोप में वेल क्वालिफाइड है चीज़ें, तो वहाँ ऐसा कुछ वो दिक्कत नहीं आए, दिक्कत इन द सेंस फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, सिंपल सी चीज़ें, प्रॉपर वेल रिटर्न है, कुछ पंगा नहीं होता। <laughs> कहने का मतलब ये है कि अभी जो रीसेंट डिसीजन हुआ है वो किस रिगार्डिंग है, वो क्या इशू है, वो है ये केस जो आप अपने मेंस में यूज़ कर सकते हो। The recent decision of US Supreme Court in the Andy Warhol Foundation for Visual Arts versus Goldsmith. ये तस्वीर देख रहे हो? So Goldsmith photographed this famous musician Prince in 1981. अभी, अ, जो वारहोल फाउंडेशन है उन्होंने ऐसी ही पिक्चर मार्केट में लाई, ऐसा ही स्केच बनाया, तो यहाँ बनता है कॉपीराइट का केस। तो अब पहले जैसे हमारे यहाँ डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होते हैं ना, वहाँ पर कोर्ट ने क्या कहा वो बताऊंगी। जैसे यूएस के अंदर तो मैंने बोल दिया कि प्रॉपर स्पेसिफिकली हर चीज़ें कवर्ड हैं। यूएस के अंदर, यूरोप में, यूएस के अंदर क्या है ना, चार फैक्टर्स को कंसीडर किया जाता है कि क्या वो चीज़ जो आप ला रहे हो उसका मतलब पर्टिकुलर यूज़ क्या है, कॉपीराइट इशू या ये सब चीज़ें लगनी चाहिए या नहीं। इस केस पे चार फैक्टर्स को देखा जाता है पहले कि purpose and character of the use. आपने एक प्रोडक्ट लाया, जैसे ये स्केच ही हो गया मान लो, इसका दूसरा किसी ने ऐसा ही सेम स्केच बनाया, तो इसका पर्पस क्या है, क्या करेक्टर ऑफ यूज़ है, nature of the copyrighted framework, amount and substantiality of the portion taken by the defendant, कितना पोर्शन लिया, effect of the use on the potential market, आप जिस तरीके से यूज कर रहे हो उसका मार्केट पे क्या इफेक्ट होगा, और, uh, highest importance is given to the first factor, जहां पर हम बात करते हैं ट्रांसफॉर्मेटिव की, whether the use of something can be considered transformative. तो यहाँ पर ना जो यूएस की जो, uh, देखो ये जो अप्रोच है किसी भी केस को लेके, हर केस को लेके अलग फैक्ट, मतलब ये चार फैक्टर्स हैं, हर केस के लिए अलग-अलग चीज़ें बनती हैं। यहाँ पर ये लगता है, ये लगता है तो कॉपीराइट का इशू नहीं आना चाहिए या यहाँ आना चाहिए, राइट। चार फैक्टर्स देखे जाते हैं। तो एक ओपन एंडेड अप्रोच है, फ्लेक्सिबल है थोड़ी सी। तो यहाँ पर पहला तो जो जैसे वहाँ डिस्ट्रिक्ट कोर्ट लगा लो फॉर एग्जांपल, तो वहाँ उन्होंने जो जजमेंट दी है वो गई वॉरहोल के, अ, फाउंडेशन के उसमें साइड में कि द वर्क वाज ट्रांसफॉर्मेटिव, वो एक ट्रांसफॉर्मेटिव वर्क है, they have a different character and, uh, यहाँ पर, uh, it is observe that Warhol's work added something new to the world of art, इसीलिए कोई कॉपीराइट का इशू नहीं बनता। लेकिन जब वहाँ के सुप्रीम कोर्ट लगा लो, वहाँ, अ, जब जजमेंट आई तो मेजॉरिटी ऑफ द जजेस कंक्लूडेड कि ट्रांसफॉर्मेटिव तो सेकंड फैक्टर मानो, पहले तो आप ये देखो कि वो पर्पस क्या है उसका, और ये जो पर्पस है वो सेम पर्पस है, कमर्शियल पर्पस के लिए आप उसको यूज़ कर रहे हो जो कि गलत है, तो उन्होंने दूसरा फैक्टर ले लिया। तो ये एक अप्रोच आप देखने की बात है कि जजेस concluded that if an original work and secondary work have more और less similar purpose and if the secondary use is of the commercial fare, तो ये एक केस यहाँ पर बना कि वॉरहोल की जो अडॉप्टेशंस है they had more और लेस द सेम पर्पस, लेकिन यहाँ पर उनका उसका भी कमर्शियल पर्पस है और आपने क्या किया यहाँ पर भी आप कमर्शियल पर्पस के लिए ही ये कर रहे हो, तो कॉपीराइट का इशू बनता है, राइट। तो ये गोल्डस्मिथ के फेवर में ऐसे गया। सो आई थिंक अब आपको क्लियर हो गया, ये चीज़ें जो हैं आप अपने मेंस में यूज़ कर सकते हो, जीएस पेपर 3 में भी यूज़ कर सकते हो, ऐसी सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट जो आई हुई है, चाहे वो यूएस के रिगार्ड, वैसे तो इंडिया के सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट इंपॉर्टेंट होती है, वहाँ से तो डायरेक्ट उनके जजमेंट से क्वेश्चन बन जाता है, यहाँ डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं तो आप इनडायरेक्टली ये चीज़ें ऐड ऑन कर सकते हो अपने आंसर्स में, ठीक है। तो आज के सेशन के लिए इतना ही, उम्मीद करती हूँ ये सेशन आपको अच्छा लगा हो। This is your mentor Arzoo Kakkar signing off for today. Will meet you in the next one. Till then take care everyone, good luck, good wishes, happy learning, all the best.